जो हेयर में Dandruff हो जाते हैं, हेयर लॉस होते हैं, तो एक छोटा सा ट्रिक हम लोग अपनाएँगे टू स्टेप में, घर के ही चीज़ों से हम लोग इजी तरीके से कुछ ही दिनों में Dandruff को फिनिश कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं नीतू, मेरे यूट्यूब चैनल Nitu Ke Andaaz में आप सबों का स्वागत है। और आज एक और बहुत ही यूज़फुल homeremedy लाने वाली हूँ फ्रेंड्स, हेयर के लिए, hairdandruff. जो हेयर में Dandruff हो जाते हैं, हेयर लॉस होते हैं, तो एक छोटा सा ट्रिक हम लोग अपनाएँगे टू स्टेप में, घर के ही चीज़ों से हम लोग इजी तरीके से कुछ ही दिनों में Dandruff को फिनिश कर सकते हैं। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं प्रोसेस।
सबसे पहले एक नींबू लेंगे, उसको दो पीस में काटेंगे, आधी आधी करेंगे। उसके बाद एक गिलास पानी लेंगे, नींबू का बीज जो है उसको निकाल देंगे। एक गिलास पानी में आधा नींबू का रस पूरा डाल देंगे। ये नींबू में उतना रस नहीं है, आप रस वाला नींबू लीजिएगा। मेरे पास अभी यही था तो मैं यही यूज कर रही हूँ। ये बहुत इजी और बहुत ही सुविधा वाला ट्रिक है फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर अपनाइएगा। इसको घोल लेंगे अच्छे से, पहला ट्रिक। उसके बाद हेयर में हम लोग इसको मसाज करेंगे, स्कैल्प में, हेयर में नहीं स्कैल्प में मसाज करेंगे। हमारे स्कैल्प में जितना होगा उतना हम लोग पूरा मसाज करेंगे, एक गिलास हो ही जाएगा। हेयर में भी लग जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर इसको छोड़ देंगे आधा घंटा। अब दूसरा हैक, दूसरा ट्रिक अपनाएँगे। आधा घंटा छोड़ने के बाद हम लोग वॉश करेंगे बाल, तो ये दूसरा ट्रिक है। आप जो भी शैम्पू यूज करते हैं रेगुलर, मैं जो मैं जो शैम्पू यूज करती हूँ वही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। शैम्पू ख़त्म हो गई है, थोड़ी बची हुई है, मैं यही शैम्पू यूज करती हूँ। मेरा एक चम्मच मैं अभी यहाँ पे आप लोगों को दिखा रही हूँ डेमो के लिए, बाकी मैं और डालूँगी, इसमें ज़्यादा लगता है मेरे बालों में। इसमें भी आधा आधा टुकड़ा नींबू का रस पूरा डालना है। मेरे बालों में लग जाते हैं दस बारह चम्मच शैम्पू <laughs> या फिर ज़्यादा लग जाते हैं फ्रेंड्स। ये बस डेमो के लिए एक चम्मच दिखा रही हूँ मैं अभी। इसको आपके बाल में जितने लगते हैं उसी के अकॉर्डिंग आप इसको यूज कीजिएगा शैम्पू को। और नींबू का रस आधा ही डालना है, ये याद रखिएगा। ये देखिए पूरा मिल गया।
इससे हेयर को वॉश कर लेना है। पहले हम लोग जो मसाज किए थे स्कैल्प को, उसके बाद हम लोग वॉश कर लेंगे। आपको पहले वॉश से ही रिजल्ट दिखने लगेगा। धीरे धीरे दो तीन वीक होने से फिर रिजल्ट अच्छे से आएगा, इसलिए इसको रेगुलर कीजिए जब तक Dandruff है।
I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और मुझे आशा है कि आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि बहुत ही फ़ायदेमंद है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बहुत सारा शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए आपको कौन सी सब्जेक्ट में वीडियो देखनी है, मतलब रेमेडी में ही कौन सी में वीडियो देखनी है, मैं उस वीडियो डालूँगी। मिलते हैं फिर नए वीडियो में नए अंदाज के साथ। Thanks for watching. Om Sai Ram, Radhe Radhe.